नहाना हमारी जीवन का एक अहम हिस्सा है, जो की हमारे शरीर को साफ सुत्रा और हाईजेनिक रखता है हमारे भारत में तो कई ऐसे लोग भी हैं जो बिना नहाय तो सुभा का नाश्टा भी नहीं करते और नहाना हर इंसान के लिए जरूरी है पर ठंडी के मौशन में हमारे यहां तो कुछ लोग एक दो दिन तक नहीं नहाते, कुछ-कुछ तो एक हफ़ते तक नहीं नहाते, एक दो दिन नहीं नहाने से कोई जादा परिसानी नहीं होती, पर क्या होगा अगर एक इंसान लागातार एक साल तक नहीं नहाए तो, तो चल भी जानते हैं कि हमारे शरीर के पसीने का कोई गंध नहीं होता शरीर से स्मेल तब आती है जब पसीना हमारे शरीर पर मौझूद बैक्टेरिया के ऊपर जाता है और एक साल तक नहीं नहाने पर आपके शरीर में अंगीनत बैक्टेरिया आ जाएंगे और शरीर स्मेल होना सुंग सुंग कर आदत बढ़ जाएगी बैक्टेरिया से आपकी स्किन में खुजली बढ़ जाएगी हर समय शरीर इतना खुजाएगा कि आप कुछ दूसरा काम नहीं कर पाओके इसके पास शरीर पर फंगस होने लगेगा फंगल इंफेक्शन आपके स्किन को डैमेज कर सकते हैं इससे काफी सारे स्किन डिजीजिस होने के चांसे बहुत जादा है नहीं डाले से आप स्किन की बिमारियों के चहेते हो जाओगे आपकी आउटर स्किन पूरी तरह डैमेज हो चुकी होगी आपके शरीर में लगबक 4 केजी डेड्स किन सेल्स जम चुके होंगे चहरे प जिराफ के शरीर की तरह ब्राउंट पैचेज हो जाएंगे। बैक्टेरिया शरीर में काई लैंफेक्शन पैदा करेंगे। then in甘िटेरिया आपके मुग के दो और से शरीर के अंदर भी जाकर आपके शरीर को अंदर से डैमेज शरीपुच कर सकते हैं, शरीव टोईलेट सीर्ट से भी ज़्यादा अनहाईजैनिक हो जाएगा, उसके बाद आपका स्कैल्प तैमेज होने लगेगा, शरीव में डैट स्किन बढ़ने से आपके बाल दैमेज होने लगेंगे, और पर्मनेंटली डैमेज हो जाएगे, स्कैल् दिन पानी से बालों को जरूर धोए और हर सब्ता दो से तीन बार शैंपू जरूर करें हर रोज शैंपू आपके बालों को डैमेज कर सकता है नहीं नहाने की वज़े से आपकी इतनी गंदी हालत देखकर आपसे कोई बात नहीं करेगा और नहीं आपकी कोई मदद करेगा आप खुश रहना छोड़ देंगे लेकिन जब बिना नहाए आप एक साल बिता दोगी तो फिर से नॉर्मल इंसान बनने में आपको दू से तीन वर्ष लगेगा पहले तो आपको रगड के नहाना होगा वो भी डेट आल या फिर सैवलोन मिले पानी से उसके बाद डर्मेटो ट्रीटमेंट किये जाएंगे उसके बाद आप अपने पुराने रूप में वापस आने लगोगे लेकिन लाइक की स्पीड से नहीं कछू की चाल से आप धीरे धीरे रिकवर करने लगोगे और दो तीन साल में आप नॉर्मल हो जाओगे लेकिन आपकी स्किन पहले की तरह तो नहीं रहेगी हलकी सी डल रहेगी लेकिन अब एक नॉर्मल इंसान की तरह दिखोगे तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेर जरूर करने धन्यवाद झाल